नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClick का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। जम्मू कश्मीर डीडीसी चुनाव, दूसरे चरण की वोटिंग से पहले जमीनी मुद्दों पर एक नजर। आंदोलनरत किसानों के साथ महिला संगठन भी एकजुट, मोदी सरकार को खुला पत्र। कोरोना अपडेट, देश में अड़तीस हजार सात सौ बहत्तर नए मामले, अब तक चौरानवे लाख से अधिक लोग संक्रमित। हमारी चौथी और आखिरी स्टोरी यूपी से। कोरोना काल में सेवा दे रहे इंटर्न डॉक्टरों को मिलता है केवल ढाई सौ रुपए प्रतिदिन। जम्मू और कश्मीर केंद्र शासित क्षेत्र में जिला विकास परिषद के पहले चरण के चुनाव शनिवार यानी 28 नवंबर के दिन संपन्न हो चुके हैं। रियासी में जहाँ चौहत्तर दशमलव छह दो प्रतिशत मतदान के साथ सबसे अधिक मतदान हुआ है, वहीं दक्षिण कश्मीरी के पुलवामा जिले में छह दशमलव सात शून्य के साथ सबसे कम मतदान प्रतिशत दर्ज किया गया है। इस क्षेत्र में लंबे राजनीतिक उथल-पुथल के कहीं बाद जाकर पहली बार डीडीसी चुनाव के माध्यम से प्रमुख चुनावी कवायद चल रही है, क्योंकि केंद्र सरकार ने पिछले साल धारा 370 को निरस्त कर देने के साथ तत्कालीन जम्मू कश्मीर राज्य को दो केंद्र शासित क्षेत्रों में विभाजन करने का काम किया था। केंद्र शासित क्षेत्र के कुल 280 निर्वाचन क्षेत्रों में इस मतदान की प्रक्रिया को 8 चरणों में संपन्न किया जा रहा है, जिसमें 1400 से अधिक उम्मीदवार अपनी किस्मत आजमाने के लिए मैदान में हैं। मतदान की प्रक्रिया यहां कड़कड़ाती ठंड के बीच सुबह के 7 बजे से शुरू हो चुकी थी, लेकिन दिन चढ़ने के साथ-साथ इसमें तेजी दिखनी शुरू हुई। किसी भी कानून व्यवस्था की स्थिति की चुनौती को विफल करने के लिए मतदान केंद्रों पर एवं उसके आसपास एक विस्तृत सुरक्षा घेरे का इंतजाम किया गया था। हालांकि मतदान प्रक्रिया बिना किसी बड़ी हिंसा की या घटना विरोध प्रदर्शन के संपन्न हो गई। एक वरिष्ठ सुरक्षा अधिकारी ने NewsClick को बताया कि पुलिस और अर्धसैनिक बलों के कम से कम 100 जवानों को प्रत्येक मतदान केंद्र और उसके आसपास में इस प्रक्रिया को शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न कराने हेतु तैनात किया गया था। अधिकारी का कहना था कि हमने प्रत्येक चुनाव केंद्र पर एक 4 स्तरीय सुरक्षा घेरे को सुनिश्चित कर रखा था।
नाम है आपका?
वसीम सर। हाँ सर, पढ़ाई करता हूँ सर।
वसीम, क्या करते हो?
सर यहाँ के हालात देख के हमने वोट डाला सर। यहाँ जो भी आज तक लीडर आए किसी ने कोई काम नहीं किया सर, इसीलिए हमने अपना कैंडिडेट उठाए। यहीं से गरीब सब यहीं के कैंडिडेट है, इन्हीं को इंशाल्लाह वोट करेंगे। इंशाल्लाह यही हमारी मसाइल दूर करेंगे।
तो क्या मसाइल हैं बेसिकली?
सर यहाँ पानी नहीं है, सड़कें नहीं है, पावर नहीं है, कुछ नहीं है सर। यहाँ पर आज तक जिसको भी हमने वोट डाला कुछ नहीं किसी ने किया सर।
तो आज के कैंडिडेट क्यों लगता है कि जो है आप
सर इसको हमने खुद उठाया, अपने गांव से उठाया सर। इंशाल्लाह इसकी हम ये हमारा साथ पूरा देगा। इसको हमने गरीब ख़ानदान से ये ताल्लुक़ रखता है सर, इसीलिए इंशाल्लाह ये हमारा सारा काम करे। इसने यहाँ के मसाइल देखे हैं सर।
इससे पहले वाले कहाँ के होते थे?
सर वो दूर के तो वो यहाँ देखते थे, यहाँ पे पिछले इलाके हैं, ये बैकवर्ड इलाके, वोट लेते थे फिर लात मार देते थे, जाते उनके घर में आगे से बोलते यहाँ कुछ नहीं है। वोट जब लेते थे फिर घर तक आते थे तो बोलते सब कुछ करेंगे, जब वोट डालते थे फिर कोई कुछ नहीं आता सर, कहीं नज़र नहीं पड़ती थी उन पर सर। अपने घर बनाते सर और कुछ नहीं करते सर।
देश भर में कई महिला संगठनों ने रविवार को मोदी सरकार को एक खुली चिट्ठी लिखी और किसानों के आंदोलन पर दमनात्मक कार्रवाई की निंदा की। इसमें All India Democratic Women's Association, National Federation of Indian Women और All India Progressive Women's Association सहित कई अन्य महिलाओं के संगठनों ने हस्ताक्षर किए। महिला संगठनों ने किसानों के संघर्ष के मद्देनजर अपनी एकजुटता व्यक्त करते हुए कहा, हम किसानों के संघर्ष के बर्बर दमन की और इतनी कड़ी सर्द में आंसू गैस और पानी के गोले फेंकने की कड़ी निंदा करते हैं। बीजेपी आरएसएस केंद्र सरकार और बीजेपी यूपी और हरियाणा राज्य सरकारों ने भी शांतिपूर्ण किसानों पर, जो अपनी उचित मांगों के लिए दिल्ली पहुंचना चाहते हैं, अभूतपूर्व बर्बरता का उदाहरण पेश किया है। इस पत्र में यह भी कहा गया है कि किसान लगातार संकट से जूझ रहे हैं और महामारी से निपटने के लिए आपकी सरकार द्वारा उठाए गए अनियोजित और खतरनाक कदमों से आर्थिक प्रभाव पड़ रहा है। इसने कृषि पर निर्भर परिवारों को गंभीर ऋणताग्रस्त में डाल दिया है और इसके परिणाम स्वरूप किसानों की आत्महत्या बढ़ गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज सोमवार यानी 30 नवंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के अड़तीस नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से चार मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश में कोरोना से पीड़ित पैंतालीस मरीजों को ठीक भी किया जा चुका है और कुल एक्टिव मामलों में 7004 मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर चौरानवे लाख इकतीस हजार छह सौ इक्यानवे हो गई है, जिनमें से अब तक एक लाख सैंतीस हजार एक सौ उनतालीस मरीजों की मौत हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में रिकवरी रेट बढ़कर तिरानवे दशमलव आठ शून्य फीसदी हो गया है, यानी कुल मरीजों में से अब तक अट्ठासी लाख सैंतालीस हजार छह सौ मरीजों को ठीक किया जा चुका है। देश में अब कुल एक्टिव मामलों की संख्या घटकर चार दशमलव सात तीन फीसदी यानी चार लाख छियालीस हजार नौ सौ बावन हो गई है। आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार अब तक चौदह करोड़ तीन लाख उन्यासी हजार नौ सौ छिहत्तर सैंपल की जांच की गई है, जिनमें से आठ लाख छिहत्तर हजार एक सौ तिहत्तर सैंपल की जांच बीते 24 घंटों में हुई है।
उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के प्रतिष्ठित किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी में इंटर्न डॉक्टर यूनियन का कहना है कि उनको जो भी भत्ता मिलता है, उससे उनकी जीविका नहीं चल पा रही। इंटर्न डॉक्टर का कहना है कि सरकार उनकी समस्याओं को लेकर गंभीर नहीं है। कोरोना काल में दी गई उनकी सेवाओं को भी नजरअंदाज किया जा रहा है। एक इंटर्न डॉक्टर ने कहा कि उनको जो भत्ता मिलता है, उससे तो एन नाइन्टी फाइव मास्क तक भी नहीं खरीद सकते। हमको सम्मान, ताली थाली पुष्प वर्षा नहीं, सम्मानजनक भत्ता चाहिए।
हमारी प्रॉब्लम मेन ये है कि हम लोग यहाँ पे एक अप्रैल 2020 से हमारी इंटर्नशिप स्टार्ट हुई थी, तब से काम कर रहे हैं। हमें मानदेय के रूप में केवल साढ़े सात सौ रुपये मतलब ढाई सौ रुपये प्रतिदिन का मिलता है। अब उसमें हमें जीवन आज के समय में पता है कि एक मनरेगा का मजदूर भी चार सौ से पाँच सौ रुपये कमाता है, तो ढाई सौ रुपये में एक डॉक इंटर्न डॉक्टर कैसे जीवन यापन करे? उसी में हमें अपने इंस्ट्रूमेंट्स भी लेने होते हैं, उसी में हमें अपने सारे इक्विपमेंट्स लेना होता है, सारा अपना खर्चा करना होता है। अगर हमारी ड्यूटी कहीं बाहर लगाई जा रही तो अपने व्हीकल का पेट्रोल का भी उसी से करना है, तो ढाई सौ रुपये में बहुत कम है। इसमें इसके लिए हमें घर से पैसे मांगने पड़ते हैं। घर वालों का भी कहना था कि बेटा आपने एम बी बी एस कर लिया है, उन्हें उम्मीद होती है कि हम उन्हें दें, लेकिन अभी क्या होता है उल्टा करना पड़ रहा है, हमें घर वालों से पैसा मांगना पड़ रहा है।
आपके King George medical university state की एक बड़ी मेडिकल यूनिवर्सिटी है, इसके अंदर टोटल इंटर्न डॉक्टर्स कितने होंगे?
किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी में 250 एमबीबीएस इंटर्न डॉक्टर और 70 बीडीएस इंटर्न डॉक्टर हैं, और यूपी में टोटल लगभग डेढ़ हज़ार से 2000 इंटर्न डॉक्टर्स हैं।
अच्छा, ये इंटर्न डॉक्टर्स की जो प्रॉब्लम है स्टाइपेंड की, खाली उत्तर प्रदेश में है कि उत्तर प्रदेश के बाहर दूसरे स्टेट्स में भी?
नहीं, ये प्रॉब्लम केवल उत्तर प्रदेश में ही है। उत्तर प्रदेश के बाहर जो दूसरे स्टेट्स हैं उनमें यहाँ से बहुत ज़्यादा है। जैसे सेंट्रल के अंदर आने वालों में तेईस हज़ार पाँच सौ रुपये, दिल्ली में तेईस हज़ार रुपये, बिहार में बाईस हज़ार रुपये, आसाम में इकतीस हज़ार रुपये, पश्चिम बंगाल में अट्ठाईस हज़ार रुपये, कर्नाटका में तीस हज़ार रुपये। बस एक यूपी ही है जहाँ पे केवल सात हज़ार पाँच सौ रुपये दिया जाता है।
गवर्नमेंट ने आपको बहुत सारे सम्मान देने की बात कही, आपको कोरोना योद्धा कहा गया, मेडिकल कॉलेज पे, इस मेडिकल कॉलेज यूनिवर्सिटी के ऊपर भी फूलों की बारिश करी गई। क्या लगता है आपको कि क्या ये सम्मान काफ़ी नहीं है?
हमें सम्मान ना दे, हमें कोरोना योद्धा ना कहें, हमारे ऊपर फूल ना बरसाए, हमारे ऊपर हमारे लिए ताली थाली ना बजाए, हमें बस इतना कर दे कि हम अपनी जीविका चला सके। डॉक्टर ही खुद का जीवन यापन नहीं कर पा रहा तो फूल बरसाने का या कोरोना वॉरियर बोल देने का कोई मतलब नहीं। हमें जीवन जीने के लिए, अपना जीवन यापन के लिए जो एक मिनिमम वेज मिलना चाहिए, एक मिनिमम वेज उतना दे दे, हमारे लिए फूल ना बरसाएं, हमें कोरोना वॉरियर ना बोलें।
ये तो सरकार बताएगी कि जो आज सबसे महत्वपूर्ण रोल अदा कर रहे हैं स्वास्थ्य सेवाओं में डॉक्टर्स, उन्हें इग्नोर किया जा रहा है। और डॉक्टर्स में हम सबसे जूनियर आते हैं कि हम जूनियर डॉक्टर में जे आर के नीचे हम ही काम करते हैं, जो मरीज़ आता है तो स्क्रीनिंग एरिया में, इमरजेंसी में हम लोग काम करते हैं। और एक अप्रैल से हम लोगों की ड्यूटी लगी है जब से, तब से हम लोग लगातार कोरोना में, महामारी में बिना किसी डर के अपनी जान की परवाह किए बिना काम कर रहे हैं, अपनी ज़िम्मेदारी निभा रहे हैं। और इसके साथ साथ हम लोग अपनी जो मासिक मानदेय है, जो पिछले दस साल में बढ़ाई नहीं गई थी, उसको बढ़ाने के लिए शासन प्रशासन तक अपनी आवाज़ पहुँचा रहे थे। और दो तीन बार हमारी इस बीच खन्ना जी से मुलाकात भी हुई, उन्हें एप्लीकेशन दिया गया, सारी बात बताई भी गई। जुलाई में उन्होंने आश्वासन दिया था हमें कि डेढ़ से दो महीने के अंदर अंदर आपकी स्टाइपेंड बढ़ा दी जाएगी, लेकिन फिर उन्होंने कुछ नहीं किया। फिर हम लोग दोबारा मिलने गए अगस्त में, तो भी उन्होंने यही बात बताई कि बढ़ा दी जाएगी। तो ये जब हमारे साथ दो तीन बार हुआ, कोई सरकार ने एक्शन नहीं लिया, तो मजबूर होके हमें धरने पे और भूख हड़ताल पे बैठना पड़ा। और ये धरना 24 तारीख को सुबह 10 बजे शुरू हुआ था, दो लोग भूख हड़ताल पे थे। तो कल तीसरे दिन एक बच्चे की तबीयत ख़राब हो गई, उसे ड्रिप चढ़ानी पड़ी, वो वार्ड में अभी भर्ती है। और हमारी कल शाम को ही खन्ना जी से फिर से मीटिंग हुई, कॉलेज प्रशासन उसमें इन्वॉल्व हुआ तो हमारी मीटिंग हो पाई। तो खन्ना जी ने हमें आश्वासन दिया है कि एक कमेटी बनाएंगे जिसकी रिपोर्ट पाँच तारीख को आएगी और उसके बाद गवर्नमेंट ऑर्डर एक हफ़्ते के अंदर अंदर आ जाएगा। लेकिन अगर इस बार गवर्नमेंट ऑर्डर एक हफ़्ते के अंदर नहीं आता है और हमारी जो मांग है कि हमारी जो पिछले दस साल से साढ़े सात हज़ार स्टाइपेंड नहीं है और उसे बढ़ाई नहीं गई है, वो केंद्रीय संस्थानों के बराबर जो कि तेईस हज़ार पाँच सौ रुपये है उतना नहीं की जाती है और हमारी बाकी मांगें नहीं मानी जाती हैं, तो हम लोग फिर धरना और भूख हड़ताल करने के लिए बाध्य होंगे।
सेंट्रल यूनिवर्सिटीज इस वक्त कितना स्टाइपेंड दे रही हैं अपने एमबीबीएस डॉक्टर
जी, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में तेईस हज़ार पाँच सौ है और अदर स्टेट का मैं आपको कुछ राज्यों के नाम बताना चाहूँगा, जैसे दिल्ली में चौबीस हज़ार के करीब है, पश्चिम बंगाल में अट्ठाईस हज़ार है, असम में इकतीस हज़ार पाँच सौ है, कर्नाटका में तीस हज़ार है और हमारे पड़ोसी राज्यों में भी बीस हज़ार के ऊपर ही है। तो इसीलिए हम लोग प्रयास कर रहे हैं कि हमारी भी एक सम्मानजनक राशि करीब बीस हज़ार से पच्चीस हज़ार के बीच में होनी चाहिए।
आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।